बालकों नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। जैसा कि थंबनेल आपको नज़र आ ही रहा है, आज अपन बात करेंगे आरपीएससी की नई विज्ञप्ति school lecturer 2022, Rpsc first grade 2022, जिसका आपको बेसब्री से इंतज़ार था कि कब school lecturer की वैकेंसी आएगी। तो सेकंड ग्रेड की वैकेंसी के बाद में जल्दी ही RPSC first grade biology, first grade other subject करीबन करीबन 6000 पोस्ट हैं वो यहाँ पर आ गई हैं। विज्ञापन से संबंधित विस्तृत बातें अपन करेंगे, फिर भी कोई डाउट रहे आपका तो आप कमेंट बॉक्स में डाल दीजिए। कुछ चीज़ें नई हैं, कई चीज़ें सीखने को मिलेंगी यहाँ पर आपको। प्लस एक चीज़ और बता दूं आपको मैं पहले ही यहाँ पर, जो कि मैं बार बार वीडियो में नहीं बोलता, अगर आपने कोई भी सब्जेक्ट आपका है बायो के अलावा भी, चैनल मुख्यतः बायोलॉजी से संबंधित है, पर बायो के अलावा भी आपका कोई भी सब्जेक्ट है और आप first grade की तैयारी कर रहे हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें, नोटिफिकेशन ऑन कर लें, क्योंकि आपके लिए ये मान के चलिए चैनल बहुत शानदार रहेगा। क्योंकि फर्स्ट पेपर से संबंधित भी <coughs> कई सारी मैं आपको जानकारियां देता रहूंगा। करंट अफेयर से संबंधित है, कुछ और भी आपके संबंधित चीज़ें हैं जो फर्स्ट पेपर से संबंधित हैं, कुछ ट्रिक्स वगैरह हैं, इतिहास की भी हैं, मैनेजमेंट की भी हैं, जो मैंने काम में ली थी वो आपके काम आएंगी बेहतरीन। और जनरल साइंस अपना शुरू कर ही दिया है, उसको भी अपन कंटिन्यू कर लेंगे अब। बाकी मेन आपका जो बायोलॉजी सब्जेक्ट है वो यहाँ पर मेन फोकस रहेगा सेकंड पेपर को, जिसका सिलेबस करने की कोशिश करेंगे अपन। तो इन सभी के लिए ये चैनल फायदेमंद रहेगा। आप यकीन मान के चलिए चैनल में आपका एक मिनट भी जाया नहीं जाएगा। कोई भी वीडियो आप अगर 20 मिनट का दे, देखते हो तो 20 के 20 मिनट आपके फायदेमंद होने वाले हैं। और जल्दी आपके लिए क्वेश्चन आंसर सीरीज ऐप के फॉर्म में या कोई और तरीका हो सकता है जो आपके लिए बेहतरीन होगा, वो अपन लेके आने वाले हैं। आज अपन बात करेंगे इस विज्ञप्ति से संबंधित विस्तृत बातें करेंगे। देखो, Rpsc first grade biology का तो अपन ने कोर्स चालू कर रखा है, कई सारे वीडियो अपन ने डाल दिए हैं। प्लस फर्स्ट पेपर है जो इसका first grade का जो फर्स्ट पेपर है उससे संबंधित भी कई चीजें लेके आएंगे। अभी बात करेंगे Rpsc first grade 2022, RPSC school lecturer school education 2022 की विज्ञप्ति के बारे में। विज्ञप्ति जारी हुई थी कल 28/4/2022 को। कल 28/4/2022 को ये विज्ञप्ति जारी हुई है। गुरुवार का दिन है, गुरुवार के दिन ये विज्ञप्ति जारी हुई है, जारी हुई है। कुल पद इसमें 6000 हैं। बायोलॉजी के मैं बता दूं अलग से एक सौ बासठ पद हैं। बाकी आपके विषय के पद हैं वो आप देख लीजिए। पद कोई ज़्यादा है कम है उससे ज़्यादा कोई खुशी या ज़्यादा घबराने की आवश्यकता नहीं है। आपको एक पद की आवश्यकता है और अगर आपकी तैयारी बेहतरीन होगी तो आप 100% वो एक पद ले लेंगे।
चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, पद पर विशेष जाना नहीं है। पिछली बार भी एक सौ छियासठ पद थे, इस बार एक सौ बासठ पद हैं बायोलॉजी में, बाकी थोड़े बहुत ऊपर नीचे पद होते रहते हैं, इनकी कोई विशेष बात नहीं है। विशेष योग्य जन, निशक्त जन व भूतपूर्व सैनिकों के लिए हॉरिजॉन्टल आरक्षण। हॉरिजॉन्टल आरक्षण का मतलब अगर कोई इन सब कैटेगरी का है और वो मान लो ओबीसी से है तो उसको ओबीसी में से ही आरक्षण मिलेगा। अगर वो जनरल का है तो उसको जनरल में से ही आरक्षण मिलेगा। अगर वो एससी एसटी का है तो जिस संबंधित कैटेगरी का है उसी से उसको आरक्षण मिलेगा, उसको हॉरिजॉन्टल आरक्षण बोलते हैं। आरक्षण का लाभ राजस्थान के विद्यार्थियों के लिए ही है, चाहे वो महिला हो चाहे पुरुष हो। राजस्थान राज्य के बाहर के विद्यार्थी वो चाहे किसी भी रूप में राजस्थान रहने लग गए, जैसे मान लो राजस्थान राज्य के बाहर का है कोई महिला और उसकी शादी राजस्थान में हो गई तो भी उसको जनरल कैटेगरी में ही माना जाएगा। हालांकि कोई लेडी, कोई लड़की राजस्थान की है और उसकी शादी किसी अदर स्टेट में हो गई, इस बारे में यहाँ पर तो कोई मेंशन नहीं है, लेकिन जो प्रमाण पत्र हैं वो पिता के आधार पर ही बनते हैं, तो उसको संबंधित कैटेगरी का लाभ मिलेगा। क्या योग्यता रहेगी? अधिकतम योग्यता मैन मैन मोटी मोटी योग्यता तो पीजी प्लस बीएड है, परंतु आप अपने संबंधित विषय की योग्यता जरूर नोट कर लें। वहां पर पॉइंट बना के रखेंगे एक दो तीन पांच जो भी है, तो आप जो पूरा विस्तृत विज्ञापन है उसको एक बार ढंग से पढ़ें। प्रिंट आउट निकाल सकते हैं तो प्रिंट आउट निकाल लें और उसको देखेंगे तो आपसे संबंधित विज्ञापन आप जो है वो आपकी पोस्ट है उससे संबंधित योग्यता आ जाएगी। मैं विशेष रूप से बायोलॉजी वाले के लिए बता रहा हूं, क्योंकि पिछली भर्ती के अंदर दो हज़ार अठारह वाली भर्ती के अंदर बायोटेक्नोलॉजी वालों को नहीं लिया था और इस बार जो संशोधन आया है उस संशोधन के अनुसार बायोटेक वालों को, माइक्रोजी माइक्रोबायोलॉजी वालों को ले लिया गया है। लेकिन उनके लिए क्या शर्त है वो देखो यहाँ पर। बायोलॉजी जो first grade बनना चाहता है वो पीजी तो होना ही होना चाहिए, बीएड होना चाहिए। पीजी किन किन विषय में हो सकता है, चाहे तो वो बॉटनी से एमएससी है, चाहे वो जूलॉजी से एमएससी है, चाहे माइक्रोबायोलॉजी से एमएससी है, चाहे बायोटेक से एमएससी है, परंतु उस व्यक्ति के, उस कैंडिडेट के यूजी में मतलब बीएससी के दौरान उसके बॉटनी और जूलॉजी सब्जेक्ट दोनों रहे हैं। तीसरा सब्जेक्ट केमिस्ट्री रहा नहीं रहा, बायोटेक रहा नहीं रहा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। दो सब्जेक्ट उसके बॉटनी और जूलॉजी रहे होंगे यूजी में तो ही वो क्या है, इसमें एलिजिबल है। ये लाइन यहां पर साफ साफ मेंशन की हुई है। मतलब यूजी में बॉटनी जूलॉजी हो और प्लस पीजी इनमें से किसी विषय में हो और प्लस बीएड हो तो वो first grade के लिए एलिजिबल है। परसेंटेज का कोई क्राइटेरिया नहीं है। इन सभी में आपके कितना भी परसेंट हो, चाहे आप सिंपल पास ही हुए हो, आप इसके लिए क्या है, एलिजिबल है। अगर कोई बायोटेक है, सीधा सीधा बीएससी बायोटेक है और फिर एमएससी बायोटेक है, तो इस विज्ञप्ति के अनुसार तो वो एलिजिबल नहीं है।
ठीक है, आगे देखो, अंतिम वर्ष वाला भी आवेदन कर सकता है। अब चाहे अंतिम वर्ष में आप एमएससी में अंतिम वर्ष हैं, एमए में अंतिम वर्ष हैं, या फिर आपके बीएड में अंतिम वर्ष हैं, आप शामिल हो सकते हैं, आवेदन कर सकते हैं। परंतु परंतु क्या लग गया इसमें, एग्जाम होने के दिन तक, जिस दिन एग्जाम है उससे जस्ट पहले के दिन तक आपके पास में उस संबंधित विषय का रिजल्ट आ चुका हो, और ऐसा हो जाएगा क्योंकि इसी समय विज्ञप्ति आई है तो ऐसा हो जाएगा। जैसे मान लो अगर कोई पीजी में है, एमएससी, एमए, एमकॉम में है, तो इस समय अंतिम वर्ष की परीक्षाएं चल रही हैं, तो चल रही हैं तो इसका मतलब रिजल्ट आ ही जाएगा, तो जून जुलाई तक रिजल्ट आ जाता है। रही बात बीएड वालों की, तो जो बीएड फाइनल ईयर में है उनके भी अभी जो एग्जाम वगैरह होंगी तो उनके रिजल्ट भी आ जाएंगे जब तक एग्जाम होने वाली है, तो लगभग वो इस अंतिम वर्ष वाले एलिजिबल हो ही जाएंगे। पे ग्रेड पता ही है आपको, इससे मोटिवेशन मिलता है। अड़तालीस सौ ग्रेड पे है, दो साल तक फिक्स वेतन मिलेगा। अभी वर्तमान में जो दो साल में लगे हुए हैं उनको इकतीस हज़ार सौ रुपये फिक्स मिलते हैं, जो कि आप जब तक लगोगे जब तक बत्तीस तैंतीस हज़ार रुपये फिक्स के आसपास मान लीजिए वो आपकी अमाउंट होगी। उसके बाद में जो है आपका जो ग्रेड पे है वो अड़तालीस सौ के हिसाब से आपके करीबन पचास हज़ार रुपये के आसपास में आपकी तनख्वाह होगी, तो इससे आपको मोटिवेशन मिलता है। एज की बात करें, इसको देखो फैक्टर को देखना जरूरी है। एज फैक्टर की बात करें तो एक एक दो हज़ार तेईस को काउंट करनी है आपको। एक एक दो हज़ार तेईस को आपकी मिनिमम इक्कीस वर्ष हो और मैक्सिमम कितनी, चालीस वर्ष। चालीस वर्ष किस समय काउंट करनी है आपको, दो हज़ार तेईस को काउंट करनी है। अब इनमें अगर इस कंडीशन में दो हज़ार तेईस में किसी की चालीस वर्ष हो गई तो भी घबराने की आवश्यकता नहीं है। उसके लिए थोड़ा सा फायदा क्या है कि प्लस दो वर्ष और जोड़ ले वो, मतलब बयालीस वर्ष तक एलिजिबल है। कैसे एलिजिबल है, क्या रूल है कि अगर कोई भर्ती लगातार नहीं आती, हर साल नहीं आती, तो जितने सालों का गैप लग जाता है उतने सालों का उसको एज रिलैक्सेशन मिल जाता है, अधिकतम तीन वर्ष का। तो ये भर्ती दो हज़ार अठारह में आई थी, अब आई है दो हज़ार बाईस में। तो दो हज़ार अठारह की भर्ती के बाद में चूंकि वो भर्ती रिवाइज हो गई थी, संशोधित विज्ञप्ति आ गई थी उसकी दो हज़ार बीस में, अब आइए दो हज़ार बाईस में, तो इक्कीस और बाईस दो साल का गैप लग गया, तो इसमें दो साल को आपको छूट मिल जाएगी। मतलब आपकी जो अधिकतम आयु है वो बयालीस वर्ष आपकी मान के चलिए इस तारीख को एक एक दो हज़ार तेईस को काउंट होगी। तो एक एक दो हज़ार तेईस चूंकि बीस में आ गई थी तो इक्कीस और बाईस दो साल का गैप लग गया, तो इसके हिसाब से देखा जाए तो आपकी बयालीस वर्ष तक की आयु में आप एंट्री कर रहे हैं तो भी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। अधिकतम आयु की बात कर रहे हैं। कुछ छूट है, S C, S T, B C, M B C, E W S, अगर मेल है तो पाँच वर्ष की छूट है, फीमेल है तो दस वर्ष की आपको छूट है। जनरल फीमेल कोई है तो उसको पाँच वर्ष की छूट ही है इस अधिकतम छूट के अंदर, अधिकतम के अंदर है। अगर विडो और डाइवर्स है तो उसके लिए एज की कोई लिमिटेशन नहीं है।
अब देखें, आवेदन प्रक्रिया पाँच पाँच से शुरू होगी और चार छः तक चलेगी। तो पाँच पाँच एक आधे दिन तो रुक जाना आप, क्योंकि साइट वगैरह शुरुआत होती है। उसके बाद में आप जैसे आपको समय मिले, आप अपने समय के हिसाब से आप अपना कोई जो गणित विज्ञान लगाते हैं, मुहूर्त वुहूर्त का कोई सिस्टम है आपका, या फिर जैसे भी आपका शिक्षा सही लगे आपको, आप उसको आवेदन कर सकते हैं। पर अंतिम दिन तक मत जाना, चार तक छः तक मत जाना, पहले क्या कर लेना उसको, मतलब मई मई के अंदर आप उसको फॉर्म को फिलअप कर देना। आजकल एक सिस्टम चल गया ओटीआर, जो अभी लागू हुआ है, सेकंड ग्रेड में हो गया और अभी first grade में भी है ही, आगे की सभी भर्तियों में है। ओटीआर का मतलब है वन टाइम रजिस्ट्रेशन। ओटीआर से संबंधित आपको क्या करना है कि आपको एक बार आरपीएससी पर वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना है। उस रजिस्ट्रेशन के समय आप ध्यान रखना कि दसवीं की मार्कशीट आपके पास हो, बारहवीं की मार्कशीट हो, आपकी यूजी पीजी की मार्कशीट हो, बीएड की मार्कशीट हो, आपका आधार कार्ड हो, फोटो वगैरह हो, ये तमाम चीजें आपके पास हों। अब अगर उनमें कुछ कमियां हैं, कुछ चेंजेस हैं, तो आप मान के चलिए आपकी दसवीं की जो मार्कशीट है वो मुख्य है, प्लस आपका आधार कार्ड। दसवीं और आधार कार्ड के अंदर आपकी चीजें सेम हैं, सही हैं, तो फिर बाकी में तो क्या हो जाएगा, कोई चेंज हो जाएगा, कोई समस्या नहीं आएगी। पर दसवीं और आधार कार्ड के अंदर सेम होना चाहिए। अगर आधार कार्ड में भी सेम नहीं है तो आप क्या करें, दसवीं की मार्कशीट के आधार पर आधार कार्ड में परिवर्तन करवा लें। किसी भी ई मित्र वाले के पास जाएं, अपना एक फोटो दें और एक आप अपनी दसवीं की मार्कशीट दें, वो आधार कार्ड में आपके चेंज का आवेदन कर देगा और दो चार पाँच दिन के अंदर वो आधार कार्ड आपका नया बन के आ जाता है। विथ मोबाइल नंबर उसमें ज़रूर डलवाना है, क्योंकि उसके आधार पर फिर इन भविष्य में भविष्य में आपके क्या होगा, इन फ्यूचर आपके ओटीपी आएंगे वहाँ पे उस आधार कार्ड के जो मोबाइल नंबर है उसके आधार पर। तो दो चीज़ें ध्यान रखना, आधार कार्ड और आपका जो दसवीं की मार्कशीट है उसके अंदर सही रखना। स्कीम क्या होगी, दो पेपर होंगे, पहला जनरल पेपर होगा और दूसरा सब्जेक्ट प्लस साइकोलॉजी होगा। पहला पेपर है उसमें पचहत्तर क्वेश्चन आएंगे, दो दो नंबर के, डेढ़ सौ नंबर का पेपर है। दूसरा पेपर है उसमें 120 नंबर सब्जेक्ट के, जो भी आपका संबंधित विषय है, तीस परसेंट आपके साइकोलॉजी के, टोटल क्या हो गए, डेढ़ सौ परसेंट हो गए, दो दो नंबर के तीन सौ नंबर का हो गया। दोनों ही पेपरों के अंदर अलग अलग से आपको 40 परसेंट मिनिमम नंबर लाने हैं। एस सी एस टी के लिए 35 प्रतिशत है। तो आप एस सी एस टी के अलावा हैं तो आप मान के चलिए कि आपको पहले पेपर के अंदर 150 गुणा 40 की बात करते हैं तो आपको कितने हो गए, 60 नंबर आपको कम से कम लाने ही हैं। 60 नंबर का क्या मतलब हुआ, 60 नंबर का मतलब हुआ कि आपको तीस परसेंट कम से कम सही होने चाहिए। और तीस परसेंट का यकीन मानिए, तीस परसेंट का मतलब क्या हुआ कि आप कम से कम एग्जाम में चालीस परसेंट करके आओगे ना, तब जाकर कुछ परसेंट गलत भी हो जाते हैं, उनके नेगेटिव मार्किंग भी हो जाती है और वो कुछ सही को भी ले पड़ते हैं। तो ऐसे कर करा के चालीस परसेंट वहां करके आओगे ना, इसका मतलब आपके वहां पर तीस परसेंट सही होने वाले हैं लगभग मिला मिलू के। तो यहाँ पर पचहत्तर परसेंट में से आपका टारगेट ये तो कम से कम होना ही चाहिए। तो जो चीज़ें पहले दिमाग में थी ना कि मेरे को तो गणित नहीं आती, गणित छोड़ दूं, मेरे को तो ये ये नहीं आता, हिंदी नहीं आती, हिंदी छोड़ दूं, इंग्लिश तो मेरे पार ही नहीं पड़ती तो मैं छोड़ दूं, अब वो बात नहीं है। आपको सारी सारी चीज़ें, एक एक चीज़ें आपको तैयार करके जानी पड़ेंगी, कुछ भी नहीं छोड़ना है, तब आप इस मिनिमम एलिजिबिलिटी वाले क्राइटेरिया को पार करेंगे, वरना इस इसमें तो दिक्कत नहीं आएगी आपकी, इसमें दिक्कत आएगी ज़्यादा। नॉर्मली इसमें ज़्यादा दिक्कत नहीं आती है, इसमें एलिजिबिलिटी आप मिनिमम कर ही लोगे, और इसमें भी नहीं कर पाओगे तो फिर तो सिलेक्शन नहीं होगा। यहाँ पर भी आपको तीन सौ का मतलब क्या हुआ, एक सौ बीस नंबर आपको कम से कम लाने हैं। एक सौ बीस का मतलब साठ परसेंट आपके सही होने ही हैं, यहाँ आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, यहाँ पर हो जाएंगे आपके। तो ये तैयारी पर ही डिपेंड करेगा, तैयारी ही आपकी कैसी है उस पर डिपेंड करेगा। सब्जेक्ट आपका मजबूत बेहतरीन होना चाहिए, और ये भी आपको छोड़ना कुछ नहीं है, आपको सिलेक्शन लेना है। कंपटीशन टफ है, एग्जाम दो तीन हो चुकी हैं, ग्यारह भर्ती होगी, तेरह भर्ती होगी, पंद्रह होगी, अठारह होगी, धीरे धीरे कंपटीशन बढ़ता ही है। और बढ़ने के साथ साथ अब लोगों के पास में तैयारी के अवसर बढ़ गए, तैयारी की मतलब उनके पास में ऑप्शन खूब हो गए, उनके पास में कई सारी बुक्स हैं, कई सारे ऑनलाइन मैटर मिल जाता है, तो लोगों को तैयारी का अवसर मिल रहा है। तो जैसे जैसे अवसर बढ़ेंगे वैसे वैसे परसेंटेज भी बढ़ेंगे। तो आप मान के चलिए आप जनरल के कैंडिडेट हैं तो आप ऐसा मान के चलिए कि तीन सौ से अबव नंबर का टारगेट आपको हर पेपर का रखना ही है, उतनी तैयारी आपको करनी ही करनी है साढ़े चार सौ में से, जनरल की मेरिट के हिसाब से बता रहा हूं आपको, उतना मान के चलोगे। बाकी पेपर कम आता है, थोड़ा थोड़ा हार्ड आ गया तो थोड़ी बहुत ऊपर नीचे हो जाएंगे, बाकी इतना तो टारगेट लेके आपको चलना ही चाहिए। एक ही इंपॉर्टेंट चीज है, जब आप फॉर्म भरो, जब आप फॉर्म भरो तो उस समय आपके पास में कोई जल्दीबाजी ज़्यादा मत करना, दो चार दिन लेट हो जाएगा फॉर्म, कोई समस्या नहीं है। लेकिन आप S C, S T, O B C, O B C में भी देखो जैसे क्रिमिनल में आ जाते हैं तो फिर वो जनरल कैटेगरी में आ जाते हैं, तो ऐसी कंडीशन में उनका जो सर्टिफिकेट है वो बार बार बनता रहता है। तो ओबीसी का है, ईडब्ल्यूएस का वैसे साल भर का बनता है। तो ये आपके जो भी सर्टिफिकेट आपको बनवाने हैं वो पहले बनवा लेने हैं, क्योंकि आवेदन की अंतिम तारीख से पुराने सर्टिफिकेट आपके पास में नहीं होने चाहिए। तो इसका मतलब आप ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट हो तो अभी सर्टिफिकेट बनवा लीजिए, सर्टिफिकेट पहले बनवा लीजिए, पाँच से सात दिन लगते हैं आजकल, सात दिन अधिकतम है, सात दिन में आपका सर्टिफिकेट बन के आ जाएगा। उसके बाद क्या करें आप, आवेदन अप्लाई करें, जिससे आपके पास में सामने रहे, कोई भी नंबर वंबर मांगे तो आप उसको दे सकते हैं, या वो बाद में बनाते हो तो भी कम से कम वो चार छः दो हज़ार बाईस से बाद का नहीं होना चाहिए। और अंतिम समय के समस्याओं से बचने के लिए आप क्या करें, पहले ही सारी चीज़ें तैयार करके रखें, सारे के सारे जो फार्म हैं वो जो आपके सर्टिफिकेट वगैरह हैं वो तैयार रखें। और ओटीआर में है वो है कोई गड़बड़ ना करें, क्योंकि वन टाइम रजिस्ट्रेशन के अंदर है, आपको नाम है, पिताजी का नाम है, आपकी डेट ऑफ बर्थ है, इनसे संबंधित सारे डाटा हैं वो सही सही देने हैं, कोई जल्दबाजी नहीं है, किसी दूसरे से फॉर्म ना भरवाएं, खुद जाकर भरें, तसल्ली से भरें, भीड़ है तो रुक जाएं थोड़ा सा, जल्दबाजी ना करें, क्योंकि एक फॉर्म में थोड़ी सी गलती होती है फिर कई उसके रिजल्ट खराब कई दिनों तक रहते हैं। फॉर्म में थोड़ी सी जल्दबाजी रही और थोड़ी सी जल्दबाजी के चक्करों में फिर आपके तनाव रहेगा, थोड़ी बहुत गलती हो गई, मेरे तो वो गलती हो गई, क्या पता मेरा फॉर्म एक्सेप्ट नहीं होगा, मेरे ये दिक्कत आ जाएगी, ये समस्या आ जाएगी। हालांकि हो गया तो फिर उसका हर चीज़ का कोई समाधान होता है, आपको इतना लोड भी लेने की जरूरत नहीं है कि छोटी सी गलती हो गई फिर आपकी नौकरी नहीं लगेगी। अगर आपका नंबर आता है तो सारी चीज़ें हो जाएंगी। तो इस प्रकार से आप थोड़ा सा सावधानीपूर्वक सारे काम करें। ये विज्ञप्ति से संबंधित मोटी मोटी बातें थी जो मैंने आपको बता दी हैं। बायोटेक वालों के लिए विशेष रूप से मैंने बता दिया किस प्रकार से वो एलिजिबल हैं। और भी कोई आपकी क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में डाल दें। बाकी समय समय पर अब आपके वीडियो लगातार आते रहेंगे। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, साथियों को शेयर कर दें, मोटिवेट कर दें सबको। ये चैनल को बढ़ाना आप सबकी जिम्मेदारी है, क्योंकि अब आपको यहाँ पर बेहतरीन बेहतरीन चीज़ें मिलने वाली हैं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, शुभ रात्रि।